देखिए क्वेश्चन यहाँ पर ये बोल रहा है कि ए जो है पैंसठ हज़ार रुपये के साथ निवेश का व्यवसाय शुरू करता है। कुछ महीने बाद बी जो है उसके साथ जुड़ जाता है। बी के शामिल होने के तीन महीने बाद जो है वो सी भी जुड़ जाता है पचपन हज़ार रुपये लेकर। वर्ष के अंत में ए को अपने हिस्से के रूप में लाभ का पचास परसेंट मिलता है। अगर मान चलो लाभ हुआ सौ रुपये तो ए को इसमें से कितने मिले? पचास परसेंट यानी कि पचास रुपये। ए ने अकेले कितने महीने तक अकेले व्यवसाय किया था? आपको बताना है कि ए ने कितने महीने तक अकेले व्यवसाय किया। आइए क्वेश्चन को करते हैं। ये आपका ए, बी और सी। ए जो है पैंसठ हज़ार रुपये के साथ निवेश किया, बी जो है पचास हज़ार और सी जो है पचपन हज़ार रुपये की। हमें पता नहीं है, हम मान लेते हैं कि ए जो है वो बारह महीने के लिए निवेश करता है, क्योंकि वर्ष का एक साल की बात की जाइए, ए जो है बारह महीने के लिए निवेश कर रहा है। बी जो है इससे कुछ महीने, इससे कुछ महीने कम, यानी कि बी जो है मान लेते हैं एक्स महीने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है, और बी से तीन महीने कम, बी से क्या होगा, तीन महीने कम जो है वो सी जो है इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो ये हो जाएगा कितना आपका एक्स माइनस का तीन, इसका कितना है बारह है, तो इसका कितना हो जाएगा आपका बारह माइनस का एक्स, इसका आ जाएगा बारह माइनस का एक्स बी का इन्वेस्टमेंट। अब यहाँ से देखिए बी क्या कर रहा है, एक्स महीने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो अगर अगर ए जो है बारह महीने के लिए, बी एक्स महीने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है और सी कितना कर रहा है, एक्स माइनस तीन के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो यहाँ से क्या होगा, इसका रेशियो निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका क्या तेरह दस और ये कितना हो जाएगा आपका ग्यारह, यही होगा। इन्वेस्टमेंट क्या होता है, टोटल प्रॉफिट और टोटल इन्वेस्टमेंट और टाइम को हम अगर ऐड कर देंगे तो ये हमारा टोटल प्रॉफिट निकल के आएगा। तो तेरह गुना बारह जब हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, बढ़ते हैं छत्तीस और बारह तीन कितना होता है, बारह तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन कितना होता है, बढ़ते हैं छत्तीस और बारह तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन रुपये का जो भी प्रॉफिट हो रहा है, ये टोटल प्रॉफिट का कितना है, आधा है। टोटल प्रॉफिट का कितना है, आधा है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो प्रॉफिट एक सौ छप्पन है, यानी कि इन दोनों को मिलाकर प्रॉफिट जो है वो आधा होगा। इन दोनों का मिलाकर जो प्रॉफिट होगा ये, ये भी आधा होगा, तभी तो ये सौ परसेंट होगा, क्योंकि अगर ये एक सौ छप्पन है, ये टोटल प्रॉफिट का कितना है पचास परसेंट है, तो बाकी का पचास परसेंट कौन होगा, ये दोनों को मिलाकर होगा। ये कितना है आपका दस एक्स प्लस ग्यारह एक्स माइनस का तैंतीस, यही है दस एक्स प्लस ग्यारह एक्स माइनस का तैंतीस, ये हो जाएगा कितना इक्कीस एक्स माइनस का ये हो जाएगा आपका कितना तैंतीस, इक्कीस एक्स माइनस का तैंतीस इक्वल्स टू कितना है एक सौ छप्पन है। यहाँ से हो जाएगा इक्कीस एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपका छः तीन नौ पाँच तीन आठ एक सौ नवासी और एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपका नौ। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई नौ, यानी कि बी ने नौ महीने तक इन्वेस्टमेंट किया होगा, बी ने नौ महीने तक इन्वेस्टमेंट किया होगा, ए बारह महीने तक, ए, ए ने बारह महीने तक इन्वेस्टमेंट किया, ए अकेला कितने महीने तक रहा, तीन महीने तक रहा, ए अकेला कितने महीने तक रहा, तीन महीने तक। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।